दिल्ली की राउज एवेन्यू Court ने aam aadmi party के नेता manish sisodia को लखनऊ में अपनी भतीजी की शादी में शामिल होने के लिए तीन दिन की अंतरिम जमानत दे दी है। Sisodia ने 12 से 16 फरवरी तक जमानत की मांग की थी, लेकिन Court ने उन्हें 13 से 15 फरवरी तक जमानत दी है। Sisodia कथित दिल्ली शराब नीति घोटाले से जुड़े एक मामले में न्यायिक हिरासत में तिहाड़ जेल में बंद हैं। सीबीआई के वकील ने जमानत का विरोध करते हुए कहा कि manish sisodia अत्यधिक प्रभावशाली हैं, वो उच्च और शक्तिशाली पद पर हैं, वो सबूतों से छेड़छाड़ कर सकते हैं। इसमें कहा गया कि केवल दूल्हा और दुल्हन ही अपनी शादी के लिए पाँच दिन की जमानत मांग सकते हैं। शादी में शामिल होने के लिए एक दिन का समय दिया जा सकता है। Court ने Sisodia से पूछा कि क्या उन्हें पुलिस अधिकारियों की मौजूदगी से कोई परेशानी होगी। Sisodia के वकील ने कहा कि मेरे साथ पुलिस भेजकर मेरे परिवार को अपमानित ना करे। वकील ने कहा कि इससे माहौल खराब होगा, अगर मुझे तीन दिन भी मिले तो ये मेरे लिए ठीक है, लेकिन मेरे साथ पुलिस ना भेजी जाए। बता दें कि दिल्ली के पूर्व उप मुख्यमंत्री और aam aadmi party के वरिष्ठ नेता manish sisodia बीते ग्यारह नवंबर को अपनी बीमार पत्नी सीमा से मिलने अपने घर पहुंचे थे। दिल्ली की एक अदालत ने ग्यारह नवंबर को उन्हें सुरक्षा की मौजूदगी में सुबह दस बजे से शाम पाँच बजे के बीच अपनी पत्नी से मिलने की अनुमति दी थी। बाईस मार्च दो हज़ार इक्कीस को manish sisodia ने शराब नीति का ऐलान किया था। सत्रह नवंबर दो हज़ार इक्कीस को नई शराब नीति यानी कि एक्साइज पॉलिसी दो हज़ार इक्कीस और बाईस लागू कर दी गई। नई शराब नीति आने के बाद सरकार शराब के कारोबार से बाहर आ गई और, और पूरी शराब की दुकानें निजी हाथों में चली गई। नई नीति लाने के पीछे सरकार का तर्क था कि इससे माफिया राज खत्म होगा और सरकार के रेवेन्यू में बढ़ोतरी होगी। हालांकि नई नीति शुरू से ही विवादों में रही। जब बवाल ज्यादा बढ़ गया तब अट्ठाईस जुलाई दो हज़ार बाईस को सरकार ने नई शराब नीति रद्द कर फिर पुरानी पॉलिसी लागू कर दी।